हेलो गाज जैसा कि आप लो देख रहे हैं चर्किट का second problem जिसको आप लोग ए बी सी डी parameter के नाम से दूसरा भी नाम जान सकते हैं transmission parameter थीक ? तो transmission parameter में टी parameter भी निकालने के लिए आप लोग को कहस सकता है question में जैसा कि आप लोग circuit देख रहे हैं तो सबसे पहले इस तरह कि आप लोग को circuit दिया रहे हैं जैसे कि आप लोग जानते हैं प्लस माइनस EV2 है लिए इनपूट आटपूट जानवे करते हैं इधर से आने वाली current मतलब I2 यह क्या है I1 ठीक उसके गाद हम लोग जानते हैं जैसे कि आप हम लोग क्या कर सकते हैं के भीर का यूज कर सकते हैं ABCD पैरामेटर के लिए आप लोग को equation पता होने चाहिए V1 is equal to हम लोग पहले से पर चुके थे AB2 minus BI2 और I1 is equal to क्या होता था CB2 minus DI2 ठीक यह equation पर चुके थे ठीक आप इसी equation के आधार पे हम लोग को इस circuit को find करना है जो value आईगा find करना है ठीक तो देखिए सबसे पहले हम लोग चलेंगे किसके अनुसार डेकि circuit के अनुसार चलना ठेक जैसे ठेक तो देखिए इधर से अगर हम लोग पहले solve करें V2 के लिए तो देखिए केसी यह लगर आप लगा रहे हैं क्या हो जाएगा V2 is equal to minus 3 I1 plus क्या हो जाएगा 20 into I1 plus I2 अब देखिए क्या हो जाएगा V2 is equal to minus 3 I1 ठेक 20 I1 plus 20 I ठेक इतना हो जाएगा उसके बाद हम लोग क्या कर सकते हैं क्या हो जाएगा V2 is equal to तो 20 में से तीन जागा तो कितना बज़ेगा 17 I1 plus 20 I2 ठेक आप देखिए हम लोग को I1 जिस 17 I1 is equal to लिखेंगे तो क्या हो जाएगा V2 minus 20 I2 इतना हो जाएगा ठेक इतना हो जाएगा ठेक तो देखिए इसको हम लोग equation first मान सकते है equation first कैसे मानेंगे जैसे I1 का value आ गया है यहां से हम लोग ABCD parameter के लिए जैसे देखिए यहां पर आप लोग को equation लिखे थे तो I1 के लिए हम लोग को निकल गया है तो C V2 minus TI2 ठेक यह equation first है यहां से आप लोग find करना चाहिएगा तो क्या कर सकते हैं C का value 1 by 17 क्या हो जाएगा I1 by B मतलब current by voltage राता है तो क्या रेसिशन इसके उल्टाइन की महों क्या हो जाएगा ठेक यह हो जाएगा महों में ठेक और इसका D निकलना चाहिएगा तो क्या हो जाएगा 20 by 17 unit less होगा क्योंकि I1 by I2 ठेक देखिए अब हम लोग दूसरे equation की ओर चलेंगे देखिए इसमें केवल लगा सकते हैं केवल यसमें क्या हो जाएगा 21 is equal to देखिए आगे हम लोग बरते हैं तो हो जाएगा इसमें 21 is equal to 10 I1 ठेक 20 into I1 plus I2 हो जाएगा इसके लिए देखिए 21 के लिए चलेंगे तो 10 I1 फिर पालस 20 into I1 प्लस I2 ठीक तो देखिए इतना अब इसको हम लोग स्वालू करेंगे क्या हो जाएगा I1 is equal to 10 I1 plus 20 I1 plus 20 I2 तो V1 is equal to 20 plus 10 30 हो जाएगा I1 plus 20 I2 ठीक तो देखिए V1 is equal to हम लोग को जो एक्वेशन परामेटर के लिए होता है यह होता है इस तरह बनाने के लिए हम लोग क्या करेंगे जो आप I1 का value जो समेकनल first से हम लोग आया है यहाँ पर put up कर देंगे तो V1 is equal to 30 into I1 का value क्या आया था 1 by 17 V2 minus 20 by 17 I2 है तो इसको solve करेंगे क्या हो जाएगा V1 is equal to 30 by 17 V2 minus 600 by 17 I2 plus 20 I2 ठीक तो V1 is equal to 30 by 17 V2 minus आप हम लोग क्या करेंगे इसका में गटा हो जाएगा कितना आ जाएगा माइनेस 260 बटे 17 I2 देखे 17 अधूना चोंतिस 340 मतलब 600 में से 340 जाएगा तो 260 बटे 17 ठीक यहाँ एक्वेशन आगे आप लोग को second equation आगे ठीक तो V1 is equal to V1 हम लोग को पता चल गया यहां से क्या फाइंड कर सकते हैं एक्वेशन क्या हो जाएगा 30 by 17 मतलब V1 by V2 लिके यूनिट लेस भी एक्वेशन क्यों कितना है 260 बटे 17 तो क्या हो जाएगा V1 by I2 मतलब क्या हो जाएगा हो ठेक ट्रांस्मेशन लाइन के अनुसर ठेक देखिए अगर आप लोग को A B C D B B का वैल्यू फाइंड कर दी और C D का वैल्यू तो आप लोग देखे वे किया थे देखिए C का वैल्यू कितना आया था 1 by 17 D का वैल्यू 20 by 17 यही फाइंड करन आप लोग का ट्रांस्मेशन टी पराइमिटर के अनुसर आप लोग दर सा सकते इसको ठेक आप आप लोग समझ गया होंगे जल्द से मारे चैनल को लाइक से और सब्सक्राइब कर देजेगा थैंक्यू और सकते अबू़ कर दोगी जल्द से आप लोग जल्द से एल्द से खाइब कर दोगी से आप लोगी से ड्रांस्टाइब कर दोगी से आप